आज हम क्लास टोवेल्थ फिजेक्स के यूनिट दस के एक महत्पूर प्रसने को स्वालव करेंगे तो आज का हमारा प्रसने है मौडूलेशन या फरसी को मौडूलन कहते हैं किया है इसकी किया आब सेकता है एब हम इसके पिरकारों को समझाईए तो चलिए अब हम सबसे पहल स्वाल सबसे पहले अफ्लव्द हो सक सकते है वह है किरिया जिसमें शिर्ब आबर्त्ति तरंगों को बाहक तरंग अरफात दब्रयों तरंग को हम औरधाक तो किया जाता है अ safest मिलाया जाता है तो उसे हम modulation या फर modulan कहते हैं अर्थात जब कोई संदेश या सूचना बहुत दूर तक नहीं जाती है क्योंकि उस संदेश या सूचना की जो आबर्ति होती है वह बहुत कम होती है इसलिए उस तरंग को रेडियो तरंग या फर बाहक तरंग के साथ अधरोपित कर दिया जाता है जिससे आसानी से वह संदेश वह सूचना दूर तक जा सकता है तो चलिए अब हम इस definition को डाइगराम के द्वारा समझ लेते हैं जैसे माना यहां पर हमने माना यह है सिरब आबरति तरंग और माना यह है बाहक तरंग इसे रेडियो तरंग कहेंगे तो जब यह है सिरब आब लण तरंग कहते हैं तो यहां पर जो इस परकार है यह इसको हम कहेंगे चलिए आबरति तरंग और जो यहां पर वीच में है यह है Soon है बहुत दूर तक सूचन यह संदेश को बहुत लिए जह सकती है तो चलिए अब हम जान लетьадно है इसकी आबसेक तक क्यों होती है तो स् हम डिजीटल भी कहते हैं सिगनल सामानित है कम आबरति के होते हैं अर्थात उनकी आबरतियं कम होती हैं और इनको सीधे पिरेशित करने से यह बहुत तेजी से छीड हो जाते हैं अर्थात एदिया में इनको बिना बाहत तरंग या फिर रेडियो तरंग के साथ अध्यरूपत करके सीधे ही पिरेशित कर दें अर्थात भेज दें तो यह बहुत तेजी से छीड हो जाते हैं अर्थात नस्त हो जाते हैं जिससे अधिक दूर तक इनका संचरण नहीं होता है अर्थात यह अधिक दूर तक नहीं जा पाते हैं अता है इन सिकनलों को बाहक तरंग अर्था रेडियो तरंग पर अध्यारोपित करके एक इफ्थान से दूसरे इफ्थान तक भीजा जा सकता है अध्यारोपन की यही किरिया मौडूलेशन या फर मौडूलन कहलाती है तो चलिए अब हम मौडूलेशन के पिरकार जान लेते हैं मौडूलेशन निम्न तीन पिरकार के होते हैं फहला है आया मौडूलेशन इसे सोट में एयम कहते हैं किसी स्रब आबरती तरंग के आयाम के अनुरूप बाहक तरंग के आयाम में परिवर्तन की किरिया आया मौडूलेशन कहलाती है अर्थात जब किसी स्रब आबरती तरंग के आयम की अनुसार बाख तरंग के आयम में परीवर्तन होता है तो उसे हम आयम modulation कहते हैं इसे संचे में एम से परिदासित करते हैं मडूलेशन में माडूले तरंग की आपरत्ती एबम कला के समानपाती होती है जब modulation होता है तो जो modulation के बाद राप्त तरंग होती है उसको हम modulate तरंग कहते हैं तो उसकी आबरत्ती एबम कला जो radio तरंग या फिर बाहक तरंग होती है उसकी आबरत्ती एबम कला के समानुपाती होती है तो चलिए अब हम जान लेते हैं अंगला फरकार तो अंगला फरकार है आबरत्ती मौडूलेशन इसे स्वाट में एप हम भी कहते हैं किसी स्रब आबरत्ती तरंग की आबरत्ती के अनुरूप बाहक तरंग की आबरत्ती में परिवर्तन करने की किरिया आबरत्ती मौडूलेश या फर family कहते हैं इसे संजेह्टम आफ्यम सी फिटध critic करते हैं आपरती मौडूलेशन में माडूलë तरंग का आयाम एभम कला वाहक तरंग के आयाम एभम कला की ॥ी मिद्यावरेशन, तो चलिए, अब हम आगब बढ़ते हैं, अब हम जान लेते हैं कला मोडुलेशन या फिर से सोट में पीयम भी कहते है, क्या होती है? किसी शरब आविरतितरंग की कला की अनरूप बाहक तरंग की कला में परिवर्तन करने की किरिया कला मोडुलेशन कहलाती है अर्थात किसी सिरब आबरती तरंग की जो कला होती है उसके अनुसारे दी बाहक तरंग की कला में परिबर्तन हो जाए तो उसे हम कला मॉडुलेशन कहेंगे से संचेम में पी एम से प्रदर्सित करते हैं और कला मॉडूलेशन में माडूलत तरंग का आयाम एबम आबरत्ती बाहक तरंग इहां पर स्वारी बाहक नहीं लखा है बाहक तरंग के आयाम एबम आबरत्ती के समानुपाती होती है थैंक्यू